Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत सभी का आपके मेरे इस प्यारे से चैनल पे। दोस्तों, आज क्लास फिजिक्स का जो sample paper अभ्यास प्रश्न पत्र आया है माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल में, उसमें एक बहुत ही खूबसूरत सा सवाल आया हुआ है। देखिए क्या सवाल कह रहा, पहले मैं पढ़ देता हूँ। क्वालिटी थोड़ी सी ब्लर है तो मैं पढ़ देता हूँ सवाल को। कह रहा, दीवार पर लगे किसी बल्ब का उत्तल लेंस के द्वारा तीन मीटर सामने की दीवार पर एक वास्तविक प्रतिबिंब बनाया गया है, प्राप्त किया जाना है। लेंस की अधिकतम फोकस दूरी ज्ञात कीजिए कि लेंस अधिकतम कितनी दूरी तक फोकस कर पाएगा। ओके, लेंस की आपको अधिकतम दूरी फोकस दूरी ज्ञात करनी है, ठीक है ना, अधिक से अधिक कितनी फोकस दूरी होगी। तो देखिए सवाल का डायग्राम मैं बनाता हूं। यहां पर मान लीजिए आपके पास एक लेंस रखा है जो कि उत्तल लेंस है, और उत्तल लेंस से you distance पर पीछे की तरफ कोई दीवार है, और यहां पर एक बल्ब लगा हुआ है, ये देखिए। अब इस बल्ब का प्रतिबिंब जो है बन रहा है, सामने वाली दीवार पर प्रतिबिंब बन रहा है, तो जाहिर सी बात है कि प्रतिबिंब उल्टा बनेगा क्योंकि उत्तल लेंस है। और यहां पर जो प्रतिबिंब आ रहा है, ओके, क्या कहा जा रहा है इसके लिए, ये जो प्रतिबिंब है तीन मीटर सामने की दीवार पर बनता है। ओके, उत्तल लेंस के द्वारा तीन मीटर सामने, किसके लिए, इस बल्ब के तीन मीटर सामने, मतलब यू और यहां से वी तक के डिस्टेंस का टोटल जो योग है, टोटल जो सम है वो कितना है, तीन metre. So u plus v equals to three. Okay, so यहां से दो रिलेशन हमारे पास आ सकती हैं, एक v equal to three minus u और एक u equal to three minus v। दो रिलेशन आ गए हैं। अब आइए हम लगाते हैं लेंस सूत्र, one upon f equal to one upon v minus one upon u. So one upon f तो एफ ही रहेगा, वन अपॉन we भी वी है। अब देखिए यहां से मैं v का मान रख सकता हूं थ्री माइनस यू. ओके, यहां पर <clears throat> v की जो वैल्यू है in the terms of u replace कर दी मैंने, v equals to three minus u, और चिन्ह परिपाटी के हिसाब से u जो होगा खुद में निगेटिव होगा, इसलिए ये मैंने माइनस साइन लगाया और यहां पर u की वैल्यू पुट कर दी है थ्री माइनस we, सॉरी मैंने u की वैल्यू पुट करी है और u इक्वल टू कितना है थ्री माइनस वी. नाउ ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो दोनों माइनस मिल करके क्या हो गया, प्लस हो गए। Okay, so this minus and this minus becomes plus, तो ये यहां पर आपके पास प्लस आ चुका है। नाउ आगे का इक्वेशन क्या है, one upon f equal to one upon v plus one upon three minus v. LCM लिया हमने, थ्री माइनस वी ऊपर आया, वी इधर आया, v into three minus v. So one upon f equal to three upon three minus v, because v से वी कैंसिल हो गए। सो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तिर्यक गुणा, so three v minus v square equal to three f. तो एक वर्ग समीकरण आपके पास बन रही है वी के पदों में। So v square minus three v और प्लस का थ्री एफ, क्योंकि हमने पूरे वी के टर्म्स को राइट साइड ले आया है। So v square minus three v और प्लस का three f equal to zero, ये वी के पदों में एक वर्ग समीकरण मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, आपको जो यहां पर वी मिल रहा है वो एक वाकई एक फाइनाइट डिस्टेंस मिल रही है, मतलब इसकी एक वास्तविक हल मिल रहा है वी का, और वी का वास्तविक हल जब आपको मिलता है तो v का वास्तविक हल मिलने के लिए हल मिलने की शर्त होती है, क्या होती है शर्त हल होने की? हल होने की शर्त होती है d greater than और इक्वल टू ज़ीरो। ओके, यानी कि विवृत कर आपने पढ़ा भी होगा छोटी क्लासेस में कि अगर आपके पास कोई वर्ग समीकरण है जिसका नाम है a x square plus b x plus c equal to zero, अगर इस समीकरण में x के वास्तविक मान अगर एग्जिस्ट करेंगे तो अगर x के वास्तविक मान एग्जिस्ट करते हैं तो उनके लिए शर्त होती है कि d greater than और equal to zero. So b square minus four a c greater than और इक्वल टू ज़ीरो। अगर यहाँ पर y का वास्तविक मान यदि एग्जिस्ट कर रहा है फिलहाल इस सिचुएशन में, so b square minus four a c greater than और इक्वल टू ज़ीरो। तो देखिए यहाँ पे तुलना कर लीजिए a x square plus b x plus c से। इक्वेशन क्या है? V square minus three v plus three f, v square minus three v plus three f. तो मैं आपके लिए यहाँ पर इक्वेशन तुलना वगैरह कर देता हूँ। V square minus three v plus three f अपने पास इक्वेशन है, v square minus three v plus three f equal to zero. यदि इस समीकरण को देखा जाए तो यहाँ पे a का मान कितना है? वन है, b का मान कितना है? माइनस थ्री और c का मान कितना है? Three f. ओके, क्योंकि यह वर्ग समीकरण किसके पदों में है? V के पदों में यह वर्ग समीकरण है। तो क्या करेंगे हम, अगर ये वर्ग समीकरण v के पदों में है तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे d ग्रेटर देन ज़ीरो यानी कि b square minus four a c का मान जो होगा वास्तविक हलों के लिए जीरो के बराबर होगा या जीरो से बड़ा होगा। तो चलिए v का मान ज्ञात करते हैं। यहाँ से v का मान के लिए कंडीशन लगाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ने कह रखा कि प्रतिबिंब बन रहा है मतलब v का मान तो होगा। तो प्रतिबिंब बनने की कंडीशन होगी b का स्क्वायर मतलब माइनस थ्री का स्क्वायर और माइनस फोर इंटू ए का मान है वन और c का मान कितना है थ्री एफ ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो। तो थ्री का स्क्वायर कितना हो गया? नाइन माइनस चार तिया बारह एफ ग्रेटर देन और equal to zero, minus sign का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो बारह एफ, देखिए पहले माइनस साइन का मल्टीप्लाई करोगे तो बारह एफ प्लस हो जाएगा और माइनस का नाइन हो जाएगा लेस देन और इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से बारह f less than और equal to nine, so f is less than और equal to nine upon twelve. तो थ्री का डिवाइड कर दीजिए, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, मतलब एफ का मान जो है तीन बटे चार मीटर से कम होना चाहिए। एफ का मान तीन बटे चार मीटर से कम होना चाहिए। तो एफ का अधिकतम मान क्या होगा? जैसे मैं कहूंगा आपकी जेब में दस रुपए से कम होने चाहिए हमेशा, तो आपका अधिकतम मान कितना होगा? दस। तो यहां पे अधिकतम मान कितना होगा एफ का? तीन बटे चार मीटर। तो एफ का अधिकतम मान यहां पर कितना आ रहा है? तीन बटे चार, three upon four. So F equal to three by four metre. F maximum maximum F का अधिकतम मान कितना आ रहा है? थ्री बाई फोर मीटर। तो अगर आप मीटर को सेंटीमीटर में बदलें तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, यहाँ पे पच्चीस कैंसिल हो गया। सो करेक्ट आंसर इसका होगा 75 सेंटीमीटर। एक बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन था ये जो आपके एग्जाम में पूछा गया। सो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा? थ्री बाई फोर मीटर और you can say 75 centimetre. Thank you so much.